Namaskar Dosto, main hu Dr. Amrish Khari, आप देख रहे हैं Doctor Khari. आज की इस वीडियो में फॉर्मेलिनम दवाई के बारे में हम बात करेंगे। इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि इसके क्या फायदे, क्या नुकसान है, यानी किन बीमारियों में इसे दिया जाता है, किन लक्षणों में इसको लेना चाहिए, लेने का सही तरीका क्या होता है, क्या इस दवाई के कुछ साइड इफेक्ट्स हैं। जानने के लिए वीडियो पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। इस दवाई को काफी सारी बीमारियों में दिया जाता है, सिर से लेकर मुंह की बीमारियों में, पेट की बीमारियों में और यहाँ तक कि सांस की कुछ परेशानियों में भी इसको दिया जा सकता है। सिर की अगर बात करें तो मेंटल केस में इस दवाई को तब दिया जाता है जब पेशेंट को एंजाइटी की शिकायत रहती है, बेचैनी रहती है पेशेंट को। साथ में पेशेंट को फॉरगेटफुलनेस की शिकायत होती है, यानी पेशेंट की याददाश्त कमजोर हो जाती है, भूलना चीजें शुरू कर देता है पेशेंट। कोराइजा के साथ वर्टिगो यानी चक्कर आने की शिकायत देखने को मिल सकती है पेशेंट के अंदर। ऐसे केस में इन सिम्टम्स में दवाई पेशेंट्स को दी जाती है। इस दवाई को शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ में दिया जा सकता है, जहां पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ आ रही है और ज़्यादातर देखा जाता है कि ऐसे सिम्टम्स पेशेंट को डैम्प वेदर में आते हैं। इस दवाई को मुंह में जलन यानी बर्निंग सेंसेशन होने पर दिया जा सकता है, पेट में जलन होने पर दिया जा सकता है। अगर पेशेंट के मुंह में सलाइवा ज़्यादा बन रहा है, पेशेंट की लार ज़्यादा बन रही है, तो ऐसे में दवाई देने से लार कम होना यानी नॉर्मल होना शुरू हो जाती है। साथ ही पेशेंट की बर्निंग सेंसेशन को भी ये दवाई कंट्रोल करने का काम करती है। इस दवाई को कुछ त्वचा रोगों में भी दिया जाता है, जैसे पेशेंट को एक्जिमा में ये दवाई दी जा सकती है। एक्जिमा में खुजली ज़्यादा हो रही है और रेडनेस वहां पर देखने को मिल रही है, बर्निंग सेंसेशन हो, तब ये दवाई काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देती है, इचिंग को कंट्रोल करती है। लेकिन इसको हम रिंकल्स में भी देते हैं, झुर्रियाँ पड़ने पर, पेशेंट के फेस पर झुर्रियाँ पड़नी शुरू हो गई है टाइम से पहले, तो ऐसे केस में भी ये दवाई काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स दे सकती है, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जिससे ये दवाई पेशेंट की झुर्रियों को कंट्रोल करती है और अगर हो गई हैं तो उनको खत्म करने का यानी ठीक करने का काम करती हैं। दवाई को सीरियस वोफिंग कफ में दिया जा सकता है। पेशेंट को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, वोफिंग कफ है, तो ऐसे केस में सांस लेने में भी तकलीफ आ रही है, लारेंक्स में पेशेंट को इन्फेक्शन हो गया है, गले में इन्फेक्शन हो गया है, गला दर्द कर रहा है, छाती में भारीपन महसूस हो रही है, तब ये दवाई काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स दे सकती है। दवाई को हम फीवर में दे सकते हैं। पूरे शरीर में पेशेंट को बर्निंग सेंसेशन यानी हीट महसूस हो रही है और टेम्परेचर पेशेंट का बढ़ा हुआ आ रहा है, जॉइंट्स में पेन हो रहा है, पूरे शरीर के मसल्स में भी दर्द कर रही है, तो ये दवाई देने से बुखार कम होता है, शरीर के दर्द में राहत मिलती है। दोस्तों, इन सब परेशानियों में दवाई दी जाती है। अगर आपको ऐसी कोई तकलीफ है और आप इस दवाई का सेवन करना चाहते हैं तो एक बार अपने homeopathy डॉक्टर से ज़रूर मिलें। बिना डॉक्टर की सलाह की कोई भी homeopathy दवाई नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि टेकिंग करने के बाद आपके लिए कोई दूसरी दवाई हो, किसके लिए कौन सी दवाइयाँ सूटेबल होती है उसके लिए केस टेकिंग करते हैं। इसके लिए आप डॉक्टर से मिल सकते हैं, नहीं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। Thank you.